Good morning all of you, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है creativity, ठीक है, जिसको हम हिंदी बोएं सिजनात्मक्ता बोलते हैं, वैसे तो अगर हम बात करते हैं, creativity का मतलब क्या है, कोई नई चीज उत्पन करना, ठीक है, और क्या कह सकते हैं, हम पुरानी चीज को ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नई उत्पन करना, पुरानी चीज को मोल्ड करके, ठीक है, हम कोई भी नई चीज बना सकते हैं, वो क्या कहलाता है हमारी creativity, ठीक है, तो creativity क्या है हमारा, कि इसका meaning हमारा जो है, स्रीजन करना, ठीक है, उत्पन करना, क्या meaning है इसका, उत्पन करना, creativity से अर्थ है कि जो विचारों और वस्तों के में जो आपस भी नए रिलेशन बनाना नए संबंद बनाना ठीक है चाहिए वो वस्तों से रिलेटिड हो चाहिए वो विचारों से रिलेटिड हो हमारे व्यूस से रिलेटिड हो ठीक है तो विद्वानों ने अलग अलग इनकी सिजनात्मक्ता की अब कोई भी एक या दो राइटर के अच्छे से याद कर लेना फॉर एक्जाम्पल है फर्स्त आपका अकॉर्डिंग टू डुड्र ड्रिव हडल ठीक है इसका क्या है कि सिजनात्मक्त क्या होता है कि सिजनात्मक्ति व्यक्ति व्यहय योगिता रखता है जिसके द्वारा व् अतलब कोई नई रचना करता है ठीक है अथ्वन नवीन विचार प्रस्तूत करता है ठीक है तो यह है आपकी ट्रेटिविटी क्रेटिविटी इस दाइबिलिटी एफ इंडुड इस वेल बाइविच जी क्रेट सम्थिंग न्यूव एंड प्रेजेंट्स नूवल आइडिय तो यह क्या है आपकी क्रेटिविटी है ठीक है एक को राइटर के अकॉर्डिंग कर सकते हो आप स्टेगनर के अकॉर्डिंग है किसी नई वस्तू का पूरन या आशिक उत्पादन क्या है क्रेटिविटी है तो आप इंग्लीश इंदी जैसे आप हो ठीक लगे उसके अकॉ da stics होती है ठीक है उसकी क्या विशेषताइं होती हैं देखिए जो creativity होती है उसमें और फिसमी क्लाज में सभी बच्चें मान लीजिये तो किसी में अधीक है और जैसे IQ level सबका क्या होता है अलग-अलग होता है ठीक है ऐसे ही क्या है creativity करने की जो शमता होती है किसी में कम होती है किसी में ज्यादा होती है ठीक है तो यह आपका characteristics है second point है आपका इसमें जो creativity योगता का प्रशिक्षन है और शिक्षा द्वारा इसको हम विक्सित कर सकते हैं जैसे माली जी हम किसी चीज़ को improvement करना चाहे तो education के द्वारा हम इसको improvement कर सकते हैं और क्या है इसके द्वारा नई वस्तु को उत्पन किया जा सकता है और ऐसा नहीं कि नहीं वस्तु होनी चाहिए कहने का मतलब जो हमारी पुरानी वस्तु है उसमें भी हम नया रूप ला सकते हैं समझ आ रहे हैं creativity है और बुद्धी जो हमारा IQ होता है इसमें आपस में कोई relation नहीं होता जिसका IQ लेवल जादा है जरूरी नहीं है वो creativity children हो ठीक है समझ गए जिनका IQ लेवल जादा है वो जरूरी नहीं कि creativity children हो और जिसमें creativity जादा है वो जरूरी नहीं कि उनका IQ लेवल भी बराबर हो उनक है उनका IQ level डाउन हो ठीक है और जिनका IQ level अच्छ है हो सकता है उनके creativity डाउन हो तो इसमें आपस में कोई ऐसा relation नहीं होता ठीक है यह तो थी characteristics उसके बाद हम करते हैं characteristics of creativity children's जो बच्चों में होती है वो क्या होती है हमारी writers ने अलग अलग दिया है creativity होती है उसके द्वारा किसी भी नए कारे एवं उत्पादक क्या होते हैं मौलिक original होती है ठीक है जो हम उत्पन करते हैं जो हमारे सामनी नहीं चीज़े आती हैं वो क्या होती है original होती है ठीक है और क्या है जो creativity लिए उनमें विरोत को सेहने की शमता अधिक होती है ठीक है अब कही बच्य बच्चिंखे आहां करने होते हैं बहुत उसके वासलिषक्ञ – बार एंग किसे प्रकार कंथल्टी REM टेजिक्ज झा तरहुं और क्या होते हैं इनके विचार मोलिक होते हैं जो ऐसे बच्चे होते हैं आदर्ष वाले जो आदर्ष होते हैं आईडिलिजम वाले ऐसे होते हैं और क्या है उनमें उस्तर की कारे शक्ति करने की अधिक चाहा होती है अधिक कारे करने की शक्ति इनमें होती है ठीक है और क्या ह उनके विचारों का जो बालक होते हैं वो अज्ञान और असफश्ट वस्तू और विचारों के भैसे नहीं डरते मतलब उनकी अंदर ऐसा भैस नहीं होता ठीक है बैटा तो यह थी हमारी जो बच्चों की स्रिजनातमक्ता की प्रकरिया जो हमारे स्रिजनातमक्ता का निर्मान करते हैं तो उसकी जो हमारे पास चीजों की जरूरत है ठीक है हम उसको for example माली जी एक लेखक है आपका तो लिखने के लिए उसको किताब के लिए जो हम बहुत सारी हमें सामगरी कठी की हुई है उसकी preparation करेंगे हम ठीक है बटा तो इस सवस्था में क्या होता है जो भाया करिया होती है वो बंद हो जाती है और जो हमारे पास material है उसके बारे में हम वो करिया चलती रहते हैं कारे करते हैं उसके बाद है illumination illumination क्या होता है प्रकाश कि इस सवस्था में जो अचानक हमारे सामने समस्या के समधान का जो पता हैं उसके बाद लास्ट में हम क्या करते हैं वेरिफिकेशन करके देखेंगे जब हमारे पास सारЫ कुछ तयार हो गया कहने का मतलब परताल को सrael's में बॉर्स्टा में जो भी हमारे पास समय्स्टाइब प्राप चिफिकेशन के लाता आपके Certificates की जा जो कहते है उसको बोलते है जांच पड़ताथ कि मुझे हो सकता है कि डाउट हो किसी बच्ची के उपर ठीक है हो सकता है कि आप लोगों का सही है फिर भी मेर को पीछे से और आया है कि मैंने आप लोगों का क्या करना है Certificate Verification करने तो इस तरह से हमें क्या करने पड़ती है वेरिफिकेशन ठीक है तो यदि समस्या हमारे सामने उसका समधान नहीं हो रहा है फिर हम दुवारा से फिर वही प्रोसीजर हम स्टार्ट कर देंगे ठीक है कौन सा जो हमने स्टार्टिंग में किया था प्रिप्रेशन वाला तो यह चार आपके पॉइंट्स है चार अवस्ताओं में से होकर क्रिटिविटी गुजरती है उसके बाद आता है आपका जो आइडिफेंटिकेशन ऑफ क्रिएटिव चिल्डरन की स्रिजनशिल बालकों की जो पहचान है वो कैसे करनी है हमने ठीक है कोब चाहिए अगे बढ़ जाते हैं तो क्या होना चाहिए सबसे पहले अगर हम बात करते हैं विभार निरिक्शन की तो सीजनशील बालकों से विभार का जो निरिक्शन करके हम उनकी creativity के बारे में जाना जा सकता है उनकी विभार के बारे में हम पता लगा कर ठीक है आप मालीजे मुझे आपके 5-6 बच्चों में से 10 बच्चों में से 15 बच्चों में से 3-4 बच्चे चाटने हैं जाधा creativity बच्ची है ठीक है सिजनशील जो मतलब कर सकते हैं नई नई चीजों के लिए तो मैं क्या करूंगे आप लोगों में से सभी को थोड़ी ना लेकि जाओंगी उसमें से अगर जितना order हमें दिया गया है उसके हिसाब से उनको जाचा जाएगा ठीक है पटा उनके जो आपका विवहार है उसके according हो सकता है मैं किस वे से विवहार चेक करूं ये मेरी मर्जी है उसके बाद है हमारे जो उनके विवहार में योगता होनी चाहिए क्या क्या होनी चाहिए मोलिकता जो भी हमने पड़े है ना पिछे कुन मोलिकता होनी और क्या होना चाहिए, स्वैम जो कारे करे, वो क्रिया करने के, कारे करने के उनके अंदर होसला होना चाहिए, जिग्यासा होनी चाहिए, जागरुकता होनी चाहिए, ठीक है, तभी वो बच्चे आगे बढ़ेंगे, ऐसा नहीं है, हर बच्चे के अंदर ये चीज़े मिलती है जैसे IQ के लिए हम टेस्ट लेते हैं ऐसे ही स्रिजन श्रील बच्चों के बारे में जानकारी रखने के लिए हम कुछ टेस्ट लेते हैं ठीक है तो इस पदिती का प्रयोग किया जाता है बच्चों की पहचान करने के लिए क्या क्या किया जाता है टोरेंस टेस्ट क्रेटिविटी एक टोरेंस के लिए टेस्ट दिया है उसके बारे में बच्चों के उपर वो अपनाया जाता है और क्या है आपका बकार महेदी स्रिजनात्मत परिक्षन इसने भी टेस्ट दिया था क्रेटिव ठिंकिंग का टेस्ट उसके द्वारा हम ने दिया था टेस्ट ओफ क्रेटिविटी ठीक है और उसके बाद जैक्सन ये हैं जिनों है जो हमारे रिसर्च होते हैं उससे रिलेटेट सिजनात्मक्ता को मापने के लिए अलग-अलग पांच परकार के बारे में परिक्षन का उप्योग किया है इनका बताया हुआ है सबसे साचार्य परिक्षन लेंगे बच्चों को कैसे लेंगे इसमें बच्चों को जो शब्द है शब्दों की अधिक से अधिक परिभाशन देने के लिए नौलिज होनी चाहिए उनको कहा जाता है कि वर्ड की डेफिनेशन बताइए ठीक है सेकिंड है यूज ओव तिंग तेस् इसमें क्या होता है बच्चों को जो समान्य वस्तों के अधिक से अधिक उप्योग के बारे में कहा जाता है कि जो वस्तियों है नौर्मल विचार होती है उसके बारे में आप क्या-क्या बता सकते हो उसके बारे में आप क्या-क्या डेफिनेशन दे सकते हो ठीक है नेक्स है अधिक जटिल खित्र का आकार बनाने के लिए कहा जाता है कि इसके points के according कही बर क्या होते हैं हम play way method से भी इस तरह से करते हैं कि खेल खेल में ऐसी चीज़े करते हैं कि बीना मान लीजे कही बर हम एक दूसरे को बोलते हो कि आप बीना pen उठाए आप उसको कहते हैं ना कि work बना इस तरह से हम play भी करते हैं खेलते हैं तो इस तरह से related होते हैं कि picks के according हमें जैसे मैंने आपको four example यह बताया था एक पहली है कि उपर से नीचे हमें कैसे जाना है ठीक है उसका घर कैसे ढूणना है कि आप points लगे होते हैं आपने newspaper में भी देखा होगा points लगे होते हैं इससे क से creativity चलती है तो इसमें क्या होता है एक card पे बने जो साधारन चित्र होते हैं उसके आकार से जो चात्रों में अधिक जटिल से जटिल चित्र मुश्किल से मुश्किल चित्र बनाने का आकार बनाने के लिए कहा जाता है कि आपको points दे रखे हैं इससे आप कोई भी मुश्कि अधूरी जो लगू कथा होती है लगू मतलब चोटी कहानी उसको इस परकार पूरा किया जाए कि वह कहानी आपकी जो लास्ट में या तो कोई आपकी कोई सुख से रिलेटेट होनी चाहिए या किसी भी अगर मालीजी जो भी आपको एंडिंग करने के लिए कहा जाता है उ इस तरह से बच्चे किया करते हैं उनको स्टार्टिंग करके दे देते हैं लेकिन कंप्लिट उनको खुद करने पड़ती है तो वो नई-ई चीजों की क्रीटिवीटि करते रहते है शे में क्या हो गया विचारों की levar के भ सलंगET कर बना के दिखाईए, कोई फ्लावर बना के दिखाईए, या कोई आनिमल की पिक्चर्स बना के दिखाईए, तो ये क्या है आपकी creativity है, ठीक है बटा, तो ये last में third point है हमारा makeup problem test, ठीक है ये भी एक test है, जिसके द्वारा हम बच्चों की समस्य निर्मिक परिक्षन है, कि बच्चों की creativity के बारे में पता लगाते हैं, इसमें क्या होता है, बालकों से जितनी अधिक संख्या में, जो math की calculations होती है, समस्य है, वो क्या है, उसके लिए हल करने की problem solve करने की, उनके अंदर क्या होनी चाहिए, मतलब शक्ति होनी चाहिए, पावर होनी चाहिए, कि उनके सामने जो भी समस्य आती है, वो उसको solve कर सके, ठीक है, तो ये होते हैं आपके creativity child, और उनकी हम creativity कैसे पता लगाएंगे, इन आपके जो test है, इनके द्वारा, ठीक है बेटा, उसके बाद आपका आता है, next relationship between creativity and intelligence, अब इन्होंने क्या कहा है, जो creativity है, उसका IQ के साथ, और इसके साथ, relationship दोनों में, creativity and IQ, क्या है इनका relation आपस में, मैंने आपको अभी बताया था थोड़ी देर पहले, कि इनका आपश में कोई गहरा relation नहीं है, कि आप लोगों का इसमें क्या किया गया है, टोरेंटो, टोरेंटो एक हमारा व्यज्ञानिक है, उन्होंने इस निशकर्ष पे निकाला है, अपने अध्यन में क्या किया है, उन्होंने कुछ conclusion निकाला है, सबसे पहले कि बुद्धी जो परिक्षन होते हैं, IQ टेस्ट होते हैं, और सिर्शनात्मक्ता जो creativity है, उसमें आपस में correlation का स्थर लड़कियों में अधिक पाया जाता है, ठीक है, कि जो बुद्धी परिक्षन है, IQ है और creativity, ये लड़कियों में जादा मिलती है, लड़कों क बजाए, और क्या बताया है, इन्होंने, जो IQ है हमारा उसमें और creativity में आपस में correlation कम ही पाया जाता है, ठीक है, ऐसा नहीं है, कि जो बच्चे IQ लेवल में फास्ट होंगे, उनके अंदर creativity भी होगी, ऐसा नहीं है, ठीक है, तो इसमें इन्होंने गैजल और जैक्सन है, इन् हमारा IQ और जो हमारी creativity है, वो एक नहीं है, ध्यान से सुनना बेटा, इस परकार के परिनाम हमारे दो हमारे समू लिए गे, ग्रूप लिए गे, उनके उपर ये क्या किया गया, एक्सपेरिमेंट किया गया, एक समू के अंदर तो हमारे उच बुद्धी वाले बच्चे ले फास्ट है, ठीक है, और दूसरे समू में creativity बच्चे ले लिए, जो creativity में expert है, हमने टेस्टों के दिवारा बच्चों को अलग निकाल लिया, ठीक है, तो हमारे सामने क्या होता है, जो उच बुद्धी वाले जिनका IQ लेवल में fast है, और जो स्रिजनात्मक्ता है, इनका हमने परिक्षन किया, बहुत थी, निमस्तर पे थे, अगर हमने इनका टेस्ट लिया, तो उच बुद्धी वाले जो बालक थे, वो स्रिजनमक्ता, जो हमारे creativity चायल थे, परिक्षन में बहुत निमस्तर के थे, ठीक है, क्योंकि उनका IQ लेवल तो जादा है, लेकिन उनके अंदर creativity नहीं थे, ठीक है, उसके बाद दूसरे स्रुमू में क्या हुआ, विध्यारती इसमें भी ले लिए हमने, जो हमारी creativity चायल थे, और बुद्धी परिक्षनों पर इन्होंने निमस्तर पे थे, जो दूसरा हमने किया, उसमें क्या थे ये वाले, जो creativity बालक थे, बुद्धी परिक्षन जब इनका लिया गया, तो वो निमस्तर पे थे, और जो creativity इनका परिक्षन हुआ, IQ लेवल वाले, फास्ट, वो उपर थे, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है, कि दोस मुह लिए गए, और उसमें से, जो IQ वाले थे, उनमें ऐसा नहीं है, उनकी creativity डाउन थी, ठीक है और जो creativity वाले थे, उनका creativity अप थी, और IQ लेवल डाउन था, ठीक है बेटा, तो इसमें आपस में कोई relation नहीं हुआ, तो इन दोनस मुह से बुद्धी और जो हमारी IQ और जो हमारी creativity है, प्रिक्षनों के परिनामों में correlation लगबग क्या हो गया, जीरो ही था, शुन्य ही था, जो आपस में correlation था, ठीक है, तो इस परकार जो उश्य बुद्धी वाले जो बच्चे हैं कि स्थर के बुद्धी एवं जो creativity है, आपस में correlation किसके बराबर हुआ, नय के बराबर, और इसके बाद बताया गया कि जो मनोव ज्यानिक है, उनके उध्य काल में बुद्धी और स्र प्रिक्षन नहीं थे, कोई प्रियोग नहीं थे, तो बच्चों का जो creativity चेक करते थे, वो IQ टेस्ट के द्वारा ही करते थे, पहले प्राचीन काल में, लेकिन ये गलत था, क्योंकि हमारे सामने टोरेंटो ने, गैजल और जैक्शन ने क्या शोधकारे किया है, कि जिनका IQ अ तो अब हमें बाद में पता चला कि जिसके अंदर IQ लेवल मान लीजे जादा है, 120 है, 130 है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो creativity में भी expert हो, ठीक है बटा, तो इसलिए अब नए परिक्षन के, अकॉर्डिंग जो हमारा गैजल है, जैक्शन है, इन्होंने बच्चों में जो IQ है औ जो अंतर है, उसमें हमारे सामने हमें अंतर को बताया, ठीक है, और इस परकार जो उच बुद्धी वाले व्यक्ति हैं, वो क्या है, सदा सफलता की और बढ़ते हैं, और लेकिन जो हमारी creativity child होते हैं, वो सदा सफलता की और ज़रूरी नहीं है कि बढ़ेंगे, ठीक है, जो नहीं नहीं चीज़ों का experiments करते हैं, वस्तूं का, विचारों का, ठीक है, वो बनाते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो intelligent बच्चों की तरह, क्या है, सदा सफलता की और ही बढ़ेंगे, ठीक है, तो इसमें IQ level की test अलग होते हैं, और creativity वाले अलग होते हैं, ठीक है, तो य हमारा था आज का topic, ठीक है बटा, आज के लिए इतना ही, thank you